KYC अक्सर बैंक में आप जब भी जाओगे तो आपको KYC करवानी पड़ती है, लेकिन ये KYC होती क्या है? क्या हम अगर KYC नहीं करवाएंगे तो क्या हमारा काम कोई रुक जाएगा, या फिर बैंक वाले ऐसा क्यों करते हैं कि हर छः महीने में आपसे KYC करवाते हैं? सो आज के शो में मैं कंप्लीट बात करने वाला हूँ KYC के बारे में, तो इस वीडियो को पूरा देखना। और मैं अपने चैनल पर स्टडी और टैक्स रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूँ। पहली बार आए हो तो पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है। तो देखिए, हम सबसे पहले बात करते हैं KYC की। तो KYC की यहाँ पे अगर बात करें तो KYC का मतलब होता है नो योर कस्टमर्स। लेकिन इस KYC को जानने से पहले आपको एक चीज़ और जाननी चाहिए आरबीआई के बारे में। अगर आप भारत में रहते हैं सो बखूबी आपने इसको हमेशा सुन रखा होगा। हमेशा आप न्यूज़पेपर्स में आए दिन रेपो रेट बढ़ गया, रिवर्स रेपो रेट बढ़ गए, या फिर आरबीआई ने ये कर दिया। सो आरबीआई क्या है? तो आरबीआई अगर आपको जानकारी के लिए मैं बताऊं तो आरबीआई भारत का बैंक है, या बैंकों का बैंक है, या भारत का बैंक है, या भारत सरकार का बैंक है, ऐसा आप कह सकते हो, क्योंकि ये सारे कंपटीशंस में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आरबीआई के ऊपर। तो ये तो खैर बात थी आरबीआई की। अब बात करते हैं कि आरबीआई ऐसा क्यों करता है जिसके तहत बैंक वाले आपसे KYC करवाते हैं। तो KYC के सबसे पहले मतलब की बात करें तो KYC का मतलब होता है know your customers. RBI RBI Bharat में जितने सारे बैंक हैं सबको रेगुलेट करता है, और आरबीआई हमेशा अपने बैंक वालों को बोल के रखता है कि आपके जितने भी कस्टमर्स हैं आप उनका डेटा हमेशा अपडेट रखिए, और इसी को KYC कहा जाता है। KYC यानी कि नो योर कस्टमर्स. आरबीआई बोलता है अपने जितने भी बैंक होते हैं उनको कि आपके जितने भी कस्टमर्स हैं आप उनकी KYC को अपडेट रखो, क्योंकि उसमें KYC में एक्चुअल में होता यह है कि जैसे आप KYC के लिए जाते हो तो वहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड देना होता है। जनरली अब आधार कार्ड ही दिया जाता है। तो आधार कार्ड में ऐसा क्या होता है जो बैंक वाले आपका जो कलेक्ट करते हैं, यानी कि कौन सी इन्फॉर्मेशन को सेव करके रखते हैं। जैसे मान लीजिए बैंक वाले आप कहीं चले जाते हो खाता खुला के या फिर लोन लेके, तो आप बैंक वाले आपको कहाँ ढूंढेंगे, राइट? तो इसीलिए वो KYC को हमेशा अपडेट रखते हैं, क्योंकि उनको आरबीआई को जवाब देना होता है।
यहाँ पर।
KYC अपडेट करने से मतलब यही होता है कि जो आरबीआई होता है वो चाहता है कि फ्रॉड कम से कम हो, और यहाँ पे जो धोखाधड़ी की केस बढ़ते रहते हैं आए दिन, ये सब कंट्रोल में रहें। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जैसे मान लीजिए आप कहीं रहते हो और वहाँ पे आपने खाता खुला लिया या फिर लोन ले लिया, और लोन लेने के बाद खाता खुलाने के बाद आप छः महीने या छः महीने की ज़्यादा से टाइम के ओवर चले जाते हो कहीं, मतलब जो है आप लेन देन नहीं करते हो, तो यहाँ पर जैसे आपने लोन ले ले, ले रखा है तो बैंक को भाई आरबीआई को जवाब देना होता है कि जो आपका कस्टमर्स है ये कहाँ है, इसका एड्रेस क्या है, क्योंकि आपको ऐसे तो खोज नहीं सकता। तो इसलिए यहाँ पर वो क्या KYC आपको अपडेट करनी होती है। और ऐसे में मान लीजिए आपके खाते में कभी कोई पैसा भी आ जाता है, ज़्यादा अमाउंट पैसे आ जाता है, तब भी आपको KYC अपडेट करनी होती है कि भाई ये कौन व्यक्ति है, कहाँ रहता है, इतना पैसा कहाँ से आ रहा है और किसको जा रहा है, ये सब जानकारी के लिए, क्योंकि बैंक को जो है आरबीआई को जवाब देना होता है, इसलिए वो KYC को करवाते हैं और KYC को अपडेट रखते हैं। तो आई होप सो कि आप समझ गए होंगे कि इसका मतलब क्या होता है।